करें। नेक्स्ट में जो यहाँ पे बोल रहा है ए मेल ह्यूमन, यहाँ पे a male human is heterozygous for autosomal gene, कोई मेल है हेट्रोजाइगस है ऑटोसोमल जीन का, and autosomal gene A and B, and is also hemizygous for haemophilic gene H, what is proportion of this his sperm will be A B H. नहीं, ये क्वेश्चन बहुत बच्चा पूछता है, मैक्सिमम बच्चा यहाँ पे आके फंस जाता है, जबकि आंसर एकदम क्लिक करता है वन बाय एट, सिंपल सा, जो बात अभी ऊपर बताया सेम वही चीज़ तो है, बस कंफ्यूज कर दिया। क्या ये male human is heterozygous for autosomal gene, heterozygous देखो बनाओ, किसका हेट्रोजाइगस बनाना है, एक कैपिटल ए स्मॉल है, बी का कैपिटल बी स्मॉल बी, यही ना, हेट्रोजाइगस हेट्रोजाइगस हो गया, दो का हेट्रोजाइगस बना लिए नहीं, और फिर लिख रहा है hemizygous for haemophilic gene, haemophilia, X Y लिखोगे ना, और एक्स वाई तो एक्स तो हेमीजाइगस ही ना होता है, ये लिख लो। अब क्या, अब देख कह रहा है कि होना क्या चाहिए उसके स्पर्म में, यहाँ ये दोनों में से स्मॉल ए आने का कितना चांस है, तो हाफ है, ये दोनों में स्मॉल बी आने का चांस कितना है, हाफ है, और ये एक्स एंड वाई में हेमीजाइगस बोल के बस कंफ्यूज करता है, एक एक्स है तो हेमीजाइगस ऑलवेज, ये तो नॉर्मल कंडीशन वाला कहानी हो गया, एक्स आने का चांसेस क्या है, हाफ है, मल्टीप्लाई करो, आंसर क्लिक करो और आगे बढ़ो, A B H one by eight हो गया। नेक्स्ट, नेक्स्ट है पेडिग्री, पेडिग्री नहीं, पेडिग्री यहाँ पे दिया हुआ है और बोल रहा है predict, predict from the following chart. Chart को आपको देखो, स्टडी करो और देन उसके अकॉर्डिंग उसका आंसर करना है। तो ये चार्ट है, तो चार्ट को स्टडी करने से पहले एक बार ऑप्शन जरूर देख लो कि किस डायरेक्शन में हमको सोचना है। पेडिग्री जब भी बनाना है एक बार ऑप्शन देखो, character is dominant and carry by X chromosome, character is carry by Y chromosome, sex link और ऑटोसोमल, सब दिया है, लेकिन ज़्यादातर ऑप्शन किसका दिया है, एक्स क्रोमोसोम। तो हम लोग, अ, मतलब ये सेक्स लिंक वाला क्रोमोसोम ज़्यादातर वो दिया है, तो हम उसको मान के चलते हैं। बच्चों आपको पता होगा पेडिग्री में ये मेल है, ये मेल है और ये क्या होती है, फीमेल, और फीमेल के बीच में डॉट लगा दिया मतलब फीमेल कैरियर है, फीमेल कैरियर है नहीं। और अगर फीमेल कैरियर है तो हम चलो मान लेते हैं फीमेल कैरियर कब, तो हम लोग मान लेते हैं ज़्यादातर हम लोग का जो सिलेबस में है एक्स लिंक रिसेसिव वाला पढ़ना है, तो मान लेते हैं एक्स लिंक रिसेसिव कोई डिजीज है जो फिर फीमेल कैरियर है, तो एक्स लिंक रिसेसिव का हम एग्जाम्पल भी मान सकते हैं। चलो कलर ब्लाइंड लेके चलते हैं, कलर ब्लाइंड वाला आपको पता होगा, और मेल नॉर्मल है तो हम लोग क्या है एक्स वाई नॉर्मल। अब इसको अगर क्रॉस कराओ, इसको क्रॉस करा के चलो देखते हैं, इसको हम लोग क्रॉस कराते हैं। अगर क्रॉस कराएंगे तो ये जो मेल है, मेल देखो ये, ये मेल को क्या कर दिया, ये डिजीज कर दिया, मेल डिजीज है नहीं, तो क्रॉस अगर हम लोग कराते हैं तो देखो ये दोनों को साइड में हम क्रॉस करा रहे हैं, एक्स वाई, और इसको क्रॉस कराना है एक्स सी एक्स से। तो यहाँ पे उसी तरह से हम डायरेक्ट चेकर बोर्ड पे डाल देते हैं इसको, एक्स सी एक्स गैमेट और यहाँ एक्स वाई। तो एक एक्स सी एक्स होगा, एक होगा एक्स एक्स, एक होगा एक्स सी वाई और एक होगा एक्स वाई, यही ना आएगा। तो मेल कलर ब्लाइंड है, सही बात है, फॉलो कर रहा है। फीमेल कैरियर है या फीमेल नॉर्मल भी हो सकती है, तो सही बात है, और मेल नॉर्मल है। देखो इसको फुलफिल कर गया, ये इसको फुलफिल यहीं पे कर गया, आंसर तो यहीं पे हमको क्लिक हो जाएगा। लेकिन अगला देखो, अब ये मेल जो कलर ब्लाइंड है तो गारंटी है क्या हो जाएगा, एक्स सी वाई हो जाएगा, और फीमेल के बारे में कुछ नहीं लिया, तो मेल कलर ब्लाइंड का केस मेल से किस में आएगा, फीमेल से। देखो फीमेल कैरियर हो गई, फीमेल कैरियर गारंटेड। ये क्या है, एक्स लिंक रिसेसिव डिजीज की बात कर रहा है। Character is dominant carry by X chromosome, dominant नहीं रिसेसिव है। Character is carry by Y नहीं, sex link, sex link recessive, autosomal recessive, autosomal नहीं है, सेक्स लिंक रिसेसिव है, नहीं, आंसर क्लिक हो गया। इस तरह से पेडिग्री हम लोग बनाते हैं। नेक्स्ट पेडिग्री की जो बात करें, टी थ्री नंबर जो यहाँ पे दे रहा है, लिख रहा है this, this is pedigree for autosomal recessive disease. ये क्या बोल रहा है, ऑटोजोमल रिसेसिव डिजीज का पेडिग्री है। आपको कीवर्ड बता दिया है कि ये ऑटोजोमल है और रिसेसिव भी है, और नाम दे रहा है albinism. What is the probability of second first is homozygous normal. Second first, second अब फर्स्ट, मतलब इसकी बात कर रहा है कि कितना प्रोबेबिलिटी होगा कि होमोजाइगस नॉर्मल होगा। प्रोबेबिलिटी हमको इतना नहीं घेरना चाहिए पेडिग्री में, एक बार घेरते हैं ये फीमेल चाइल्ड। तो जरा गौर करो तो ये दोनों का बच्चा क्या हुआ है, ये दोनों का जो बच्चा है, एक बच्चा ये है, दूसरा बच्चा ये है और तीसरा बच्चा ये है। तीन बच्चा में प्रोबेबिलिटी पूछ रहा है क्या कि what is the probability of second first is homozygous normal. बच्चों यहाँ पे क्या बोला, पेडिग्री ऑटोजोमल रिसेसिव है, ऐसा वाला होगा ऑटोजोमल रिसेसिव में तो ये डिजीज केस होगा, ऐसा वाला होगा तो ये कैरियर होगा, और अगर ऐसा होगा नॉर्मल ये कैरियर होगा नहीं, रिसेसिव की बात कर दी, ऑटोजोमल रिसेसिव, ठीक। तो सबसे पहले तो ये, और तीन बच्चा में प्रोबेबिलिटी यहाँ पूछ रहा है, ऑप्शन पे चलते हैं। ऑप्शन ये तो ले, इसको बनाने का तो जरूरत क्या है, वन बाय थर्ड। ऑप्शन हमको लगा कुछ और दिया होगा, क्यों तीन ही ना बच्चा है तो तीन बच्चा में प्रोबेबिलिटी वन बाय थर्ड, नहीं वन बाय थर्ड मारो और वहाँ पे क्लिक करके निकलो आगे। नेक्स्ट, नेक्स्ट की जो बात करें, in human male is heterozygous for autosomal gene.
मेल है, हेट्रोजाइगस है, ऑटोजोमल जीन किसका है? ए का, बी का, जी का, हेट्रोजाइगस है, तो कैपिटल ए स्मॉल ए कर दो, capital B small B, capital G small G. Is also hemizygous for haemophilic gene H, X Y hemi hemizygous है, ये एच कर दिए। What is the proportion of his sperm will be A B H, same वही क्वेश्चन, बस थोड़ा सा इसमें एक और एक्स्ट्रा जोड़ दिया है। नहीं तो स्मॉल ए यहाँ आने का चांसेस क्या है? हाफ, स्मॉल बी आने का चांस कितना है? हाफ, स्मॉल जी आने का चांस कितना है? हाफ, और ये एक्स आने का चांस कितना है? हाफ। मल्टीप्लाई करके लिख दो तो दो गुना दो तो चार गुना दो आठ गुना दो सोलह, आंसर क्लिक करो और आगे निकलो। नहीं, आंसर क्लिक करना है और आगे निकल जाना है। नेक्स्ट जो यहाँ पे क्वेश्चन आपको दे रहा है पेडिग्री से है, given pedigree saw inheritance of autosomal recessive gene, keyword बता रहा है ऑटोजोमल और रिसेसिव जीन है। What is the genotype of given parents, मतलब ये बोल रहा है इसका और इसका आपको जीनोटाइप निकालना, लेकिन एक कीवर्ड दे दिया ऑटोजोमल रिसेसिव है, तो ऑटोजोमल रिसेसिव में हम क्या बताएँ, अगर हम ए सिंबल ले लें तो ये क्या होगा, डिजीज होगा, ऐसा वाला क्या होगा, कैरियर होगा, और ऐसा वाला क्या होगा, नॉर्मल होगा, क्योंकि ऑटोजोमल रिसेसिव है। तो जरा गौर कर, ये तो कंफर्म हो गया बी, बी तो कंफर्म हो चुका है, क्या होगा, चलो ऑप्शन मैच कराते पहले, आंसर इसी में आ गया, आंसर यहीं पे क्लिक कर गया नहीं, लेकिन चलो मैच कराते हैं, आंसर तो क्लिक कर गया मेरा, ए आंसर जाएगा, इसी पे पकड़ में आ जाएगा। लेकिन आगे देखो, अब हमको ए के बारे में नहीं पता है, सपोज करो यहाँ पे नहीं पता है, तो ए क्या हो सकता है, तो गारंटी है A small A small A नहीं हो सकता है, इसको छोड़ के दोनों में से कोई हो सकता है, या तो ये हो सकता है कैपिटल ए कैपिटल ए, या हो सकता है कैपिटल ए स्मॉल ए, यही दोनों में से कोई है। तो अपना यहाँ पे देखो आंसर क्लिक करो और आगे निकलो। तुम चाहो तो उस पेडिग्री को और आगे तक बना सकते हो, लेकिन आंसर लास्टली यही आएगा, आंसर आप करोगे तो लास्टली यहाँ आएगा। तो इसीलिए मैंने बोला ऑप्शन जरूर देख लेना है, एक बार ऑप्शन देख लो पेडिग्री बनाने से पहले कि किस डायरेक्शन में सोचना है। मालूम चला आप पूरा बना के रखे और आंसर सेकेंडों में आना था, आंसर सेकेंडों में आना था, तो तभी बहुत अफसोस होगा कि बहुत ज़्यादा टाइम बर्बाद कर दिए। वैसे भी पेडिग्री का क्वेश्चन देखते बच्चा भाग जाता है, तो भागना नहीं है, बहुत ही आसान होता है पेडिग्री, बशर्ते सब कुछ अगर प्रॉपर लिखा हुआ है, डाटा अगर सही है तो आसानी से पेडिग्री आपका बन जाएगा। In a random mating population frequency of dominant allele point seven, क्या बोला डोमिनेंट, डोमिनेंट को पी, कैपिटल पी से मान लेते हैं, कितना फ्रीक्वेंसी दिया है point seven. What will be the frequency of recessive phenotype, क्या बोल रहा है फ्रीक्वेंसी ऑफ रिसेसिव फिनोटाइप पूछ रहा है, फिनोटाइप।
कैसे निकालोगे? मैक्सिमम बच्चा यहाँ पे आके फंस जाता है। नहीं देखो इसको निकालने का तरीका है, मैं बता रहा हूँ। P plus Q allele का फ्रीक्वेंसी होता है is equal to one, और एक फार्मूला यहाँ पे चलता है इस तरह का प्रॉब्लम जब भी आए, P square plus two P Q plus Q square is equal to one. तो सर ये फार्मूला कहाँ से ले आए, ये फार्मूला कहाँ से लाए? तो देख लो, चलो ये भी बता रहे हैं कहाँ से लाए। नॉर्मल तुम कोई भी चीज़ लेके चलो, अगर हम कोई भी कैपिटल टी स्मॉल टी को क्रॉस करा देते हैं कैपिटल टी स्मॉल टी से, ठीक है, चल कराते हैं, तो कैपिटल टी का स्मॉल टी को क्रॉस कराएंगे तो इसका दो गो गैमेट और इसका भी क्या होगा, दो गो गैमेट बनेगा ना। और चेकर बोर्ड पे लेके चले जाओ इसको। पॉपुलेशन जेनेटिक्स का ये क्वेश्चन है, ये जस्ट मैं पॉपुलेशन जेनेटिक्स हल्का सा आइडिया दे रहा हूँ आपको। कैपिटल टी कैपिटल टी, यहाँ कैपिटल टी स्मॉल टी, ये capital T small T, small T small T, ठीक। मुझे बनाना रहता तो सेकंडों में बनता ही है, लेकिन जस्ट मैं बता रहा हूँ आपको, यही ना। अब कैपिटल टी क्या है, डोमिनेंट, तो अगर हम डोमिनेंट को पी मान लें, डोमिनेंट को अगर हम पी मान लें तो हम ये, या हम यहीं पे चलो ना, टी को, टी को ही लिख लेते हैं। टी को हम कैसे लिख सकते हैं, ऐसे नहीं, नहीं लिख सकते टी स्क्वायर, और ये दोनों को क्या लिख सकते हैं, T square plus two capital T small T, और इधर क्या लिख सकते हैं, टी स्क्वायर, यही ना, यही ना आता है। तो यही चीज़ तो यहाँ पे लिखा है, डोमिनेंट को पी मान लिए तो P square two P Q T square, clear. यही दो फार्मूला पे ये प्रॉब्लम बनता है बच्चों। देखो हम कैसे हैंडल करते हैं, देखो ध्यान से, एकदम ध्यान से देखना, तुरंत में समझ में आ जाएगा कैसे हैंडल कर रहे हैं। क्या बोल रहा है आपको, क्वेश्चन में दिया हुआ है किसका फ्रीक्वेंसी, डोमिनेंट एलील का दिया हुआ है। डोमिनेंट एलील मतलब पी दे दिया है, आपको क्यू के बारे में आइडिया नहीं है, लेकिन पूछ किसका रहा है, रिसेसिव, तो आपको क्यू निकालना पड़ेगा। लेकिन पूछ रहा है रिसेसिव फिनोटाइप, आपसे ये पूछ रहा है, ये आपसे पूछ रहा है क्या, ये, लेकिन पहले हमको क्यू ही नहीं मालूम है तो क्यू स्क्वायर किससे निकालेंगे भाई। तो देखो पी जीरो पॉइंट सेवन, इससे निकालो आप Q plus Q is equal to one, अब निकाल लोगे क्यू is equal to क्या हो जाएगा, one minus zero point seven, तो क्या आएगा जीरो पॉइंट थ्री ये आ गया, ये आया क्यू। लेकिन आपसे पूछा क्या जा रहा है, रिसेसिव फिनोटाइप, तो रिसेसिव फिनोटाइप ये आता है, और ये जब आता है तो क्यू स्क्वायर का वैल्यू आपको चाहिए, तो क्यू के बराबर क्या है, जीरो पॉइंट थ्री का स्क्वायर कर दो, जो आंसर आएगा वही होगा, तो जीरो पॉइंट जीरो नाइन फ्रीक्वेंसी में आएगा आंसर। क्लिक करो और आगे निकलो। नेक्स्ट फिर पेडिग्री, नेक्स्ट जो है पेडिग्री, जान के मैं कुछ पेडिग्री डाल दिया हूं ताकि आपको प्रैक्टिस हो जाए पेडिग्री पे। बच्चों पेडिग्री, ये पेडिग्री को जरा देखते हैं हम लोग। पेडिग्री जो बोल रहा है, a pedigree is shown below for a disease that is autosomal dominant. देखो पेडिग्री में आप कीवर्ड जरूर निकालो, कीवर्ड पे ही सोचना होता है। ये क्या बोल दिया, ऑटोसोम है प्लस डोमिनेंट है, Genetic makeup of first generation is, first generation का, तो यहाँ पे जनरेशन फर्स्ट इसका जेनेटिक मेकअप बोल रहा है, जेनेटिक मेकअप बोल रहा है, ऑटोजोमल डोमिनेंट बोल दिया ना, ऑटोजोमल डोमिनेंट बोल दिया ना, देखो इसको autosomal dominant, capital A, capital A disease होगा, कैपिटल ए स्मॉल ए भी डिजीज होगा नहीं, और small A small A normal होगा। तो देख ये नॉर्मल है, स्मॉल ए स्मॉल ए तो कंफर्म हो गया। अब इसकी बात करेंगे तो अब या तो ऐसा है या तो ऐसा है, नहीं। अब अगर गौर कर अगला जनरेशन देख, अगला अगर हम लोग मान लेते हैं, सपोज करो ये लेके चलते हैं ये, नहीं तो capital A small A cross small A small A, तो अगला जनरेशन में जब क्रॉस कराएँगे तो क्या आएगा, एक ठो आएगा कैपिटल ए स्मॉल ए, एक आएगा स्मॉल ए स्मॉल ए, तो एक बिना डिजीज का आएगा, लेकिन अगला जनरेशन में दोनों डिजीज दिखा रहा है, तो गारंटी है इसमें क्या लेके चलना होगा, ये ऑप्शन देखो क्या है, एक होगा क्या ऑप्शन में, सबसे पहले इसको खोजो स्मॉल ए स्मॉल ए ये वाला, ठीक, और नेक्स्ट जनरेशन में ऑप्शन में अब मजबूरन ये मारना पड़ेगा ऐसे। ज़्यादा अच्छा आंसर क्या होता है यहाँ पे, यहाँ पे अगर इसके, अगर मान लो इसी में हम एक और ये ऑप्शन बना रहे हैं, अगर ऐसा रहता कैपिटल ए कैपिटल ए और स्मॉल ए स्मॉल ए, तो ज़्यादा अच्छा आंसर ये जाना था, लेकिन अब है ही नहीं। तो मैंने बोला था चार में से जो सबसे अच्छा रहेगा उसको क्लिक करके निकल लेना है, तो इसको क्लिक करके हम लोग आगे निकलेंगे। बहुत बार जानबूझ के वो ऐसा करता है, आपको चेक करना चाहता है कि आपको कितना आ रहा है। यहाँ पे नेक्स्ट जो यहाँ पे 88 question है, इसमें बोल रहा है at a particular locus frequency of allele, देखो एलीले का फ्रीक्वेंसी दिया हुआ है, and that is small A, small A का भी फ्रीक्वेंसी दे दिया, डोमिनेंट, डोमिनेंट का भी फ्रीक्वेंसी दे दिया और रिसेसिव का भी दे दिया। फिर लिख रहा है what would be the frequency of heterozygous in a random mating population at equilibrium. Heterozygous का फार्मूला लगा दो, P square plus two P Q plus Q square is equal to one. तो हेट्रोजाइगस यही ना आता है, यही ना आता है, तो क्या आपको निकालना है, टू पी क्यू का वैल्यू निकाल लेना है। टू पी डोमिनेंट, तो डोमिनेंट क्या है जीरो पॉइंट सिक्स, और क्यू जीरो पॉइंट फोर, यही ना, मल्टीप्लाई करके लिख दो, आंसर जो होगा वही होगा। तो मल्टीप्लाई करोगे सिक्स को मल्टीप्लाई टू, तो one point two multiply zero point four करो, तो यहाँ पे क्या होगा फोर्टी एट, लेकिन यहाँ पे जीरो, ये आंसर सी। इस तरह से फ्रीक्वेंसी निकालते हैं बच्चों, एकदम आसान है फ्रीक्वेंसी निकालना, घबराना नहीं है, क्वेश्चन देखिए आसानी से आपका बनेगा। Next, one gene one enzyme hypothesis was postulated by, simple सा चीज़ है, नहीं, one gene one enzyme hypothesis किसने दिया, बेडल एंड टोटम का दिया हुआ, याद रखना आपको, साइंटिस्ट का नाम है। Next question.
नेक्स्ट question की जो बात करें, बोल रहा है one gene one enzyme relation was stabilise for the first time in, नहीं पहले बेडल एंड टोटम तो दिए, लेकिन सबसे पहले इसका रिलेशन जो स्टेबलाइज किया गया है तो किस में, बेडल एंड टोटम काम किस पे किए थे, तो न्यूरोस्पोरा पे, न्यूरोस्पोरा पे किया गया था काम, आंसर जाएगा Neurospora. Next, which one of the following process affect the Hardy Weinberg equilibrium, कौन सा प्रोसेस है जो इफेक्ट करेगा हार्डी विंगबर्ग इक्विलिब्रियम को, to cause variation at a genetic level, तो म्यूटेशन एंड रिकॉम्बिनेशन सही है, जीन माइग्रेशन जेनेटिक ड्रिफ्ट सही है, नेचुरल सिलेक्शन सही है, मतलब ऑल ऑफ दीज आंसर जाएगा इसमें। नेक्स्ट, नेक्स्ट जो क्वेश्चन है यहाँ पे, तो उसमें क्या बोल रहा है बच्चों, next question, a gene containing multiple exon, ढेर सारा एक्सॉन है, and at least one intron, कम से कम एक इंट्रॉन हो, मतलब ये एक्सॉन है, ये इंट्रॉन हो, इधर एक्सॉन है, फिर इधर एक्सॉन है, फिर इधर एक्सॉन है, तो क्या होगा, इंट्रॉन जहाँ पे आया ना तो स्प्लिट हो गया, जीन बट गया, तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, स्प्लिट जीन का कॉन्सेप्ट बोलते हैं। नेक्स्ट, यहाँ पे जो दिख रहा है ये क्या बोल रहा है, which one of the following symbol and its representation used in human pedigree analysis is correct. बोल रहा है कौन सा सिंबल करेक्ट है ह्यूमन पेडिग्री के एनालिसिस को करने में। तो यहाँ पे बच्चा ये जो दिया हुआ है ये मेल होता है और यहाँ पे दिया क्या फीमेल, तो पहला ऑप्शन गलत है, पूछ रहा है करेक्ट कौन है। ये है अफेक्ट, मेल अफेक्टेड, नहीं ये अनस्पेसिफाइड सेक्स की बात कर रहा है, ये भी गलत है। ये मेल है सही बात है, ये फीमेल है ये भी सही है, और डबल लाइन दिखाता है क्लोज रिलेशन में मैटिंग, तो मैटिंग बिटवीन रिलेटिव्स, तो ये सही है नहीं, और ये मेल तो है ही नहीं फीमेल है, तो सी आंसर जाएगा यहाँ पे। पेडिग्री का ये भी क्वेश्चन था। Next, in Drosophila a set of homeotic gene which control body plane at a time of organ differentiation is known as. नहीं, यहाँ पे ड्रोसोफिला के केस में बोल रहा है होम्योटिक जीन का, तो ये होम्यो बॉक्स कहलाता है। वो क्या कहलाता है आपको याद रखना होगा, homeobox. Next, gene which responsible for synthesis of a polypeptide chain is called. Polypeptide का सिंथेसिस करवाना है, नहीं तो वैसा जीन जो रिस्पॉन्सिबल होगा सिंथेसाइज पॉलीपेप्टाइड का, तो आपको पता है रेगुलेटर, प्रमोटर, ऑपरेटर, स्ट्रक्चरल, तो सिंथेसिस पॉलीपेप्टाइड का कौन, स्ट्रक्चरल जीन। लैक ऑपरॉन अगर आप लोग पढ़े होगे तो आप जरूर इसको जानते होगे। Next, western blot is use for the identification of. Western blotting किसके लिए करते हैं, अभी बताया था, साउदर्न ब्लॉटिंग किया जाता है डीएनए के लिए, नॉर्दर्न किया जाता है आरएनए के लिए, और वेस्टर्न प्रोटीन के लिए। आंसर क्या जाएगा, प्रोटीन। नेक्स्ट, यहाँ पे जो बात करेंगे आंसर, नेक्स्ट जो है, which of the following techniques are used in analysis of restriction fragment length polymerism R F L P. नहीं, यहाँ पे पूछ रहा है कि कौन सा टेक्निक आर एफ एल पी के लिए यूज होता है बच्चों। नहीं, इलेक्ट्रोफोरेसिस होता है, इलेक्ट्रोपोरेशन नहीं होता है, मिथाइलेशन की जो बात करें वो भी नहीं होता है, लेकिन रेस्ट्रिक्शन डाइजेशन, रेस्ट्रिक्शन इंडोन्यूक्लियस होता है। आंसर में ए और डी ऑप्शन देखो, ए और डी वाला ऑप्शन सी है, तो मारो और आगे निकलो। Next, the approximate number of gene containing in genome of Kalpana Chawla. Kalpana Chawla आदमी थी, ह्यूमन थी, ह्यूमन का जीन कितना है? तीस हजार जीन। नेक्स्ट, नेक्स्ट की बात करते हैं, तो कल्पना चावला देके आपको कंफ्यूज कर रहा है, नहीं। नेक्स्ट है, the total number of nitrogenous base in human genome is estimated to be about. नहीं, the total number of nitrogenous base in human का एस्टिमेशन कितना किया हुआ है, तो आपको अच्छे से पता होगा कि नाइट्रोजनस बेस का ये तो डायरेक्ट एनसीईआरटी का है 3.1 बिलियन। और जो लास्ट क्वेश्चन है, satellite DNA is useful to in satellite DNA. बच्चों सैटेलाइट डीएनए का फॉरेंसिक पर्पस में ज़बरदस्त तरीके से यूज होता है। यही सैटेलाइट डीएनए में दो तरह का सैटेलाइट होता है, एक मिनी सैटेलाइट और एक मिनी सैटेलाइट और एक होता है माइक्रो सैटेलाइट। नहीं, मिनी सैटेलाइट जो होता है ना वही बेसिस होता है डीएनए फिंगरप्रिंटिंग का। डीएनए फिंगरप्रिंटिंग हम लोग किससे करवाते हैं? मिनी सैटेलाइट से, तो फोरेंसिक पर्पस में किया जाता है। बच्चों ये टॉप का 100 क्वेश्चन है Mendelian genetics का। Mendelian genetics का पार्ट 2 का टॉप 100 क्वेश्चन है। इतना आप अगर कर लोगे पार्ट 1 एंड पार्ट 2 तो गारंटी है Mendelian genetics का एक भी क्वेश्चन आपका ड्रॉप नहीं करेगा मेडिकल एग्जाम में। मेडिकल एग्जाम में एक भी क्वेश्चन आपका छूटने नहीं जा रहा है, तो इतना आप कर लो। बाकी हम लोग नेक्स्ट टॉपिक में, नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट टॉपिक से रिलेटेड और बाकी क्वेश्चन के बारे में हम लोग बात फिर से करेंगे। तब, तब तक के लिए thank you दोस्तों।